जादों की पाते तस्वीरों के संग आवाजों के धंग पीज साल की दगन नच्छे आई नाए पंग पीटीवी का सपल पहुचा है गरगर 1989 पीटीवी का सिल्वर जुबली साल था पीटीवी का एक दोर मुकमल हुआ और पीटीवी एक नए दोर में दाखिल हुआ अब इसके सामने नए जमाने के नए चैलेंज थे 1990 से बड़े शेहरों की बलंदो बाला इमारतों की छटों पर बड़ी तेजी से डिश एंटीना नमुदार होना शुरू हो गए इसी साल 29 मई को इसलामबाद में मुलक के पहले प्राइवेट टेलिवेजन चैनल ने अपनी नश्रियात का आवास किया इस तरह नाजरीन को सिर्फ ओन आफ करने के बजाए चैनल तबदील करने की सहुलत भी हासल हो गई यूँ एक सिहतमन मुसापकत की बुनियाद पड़ी इससे कबल भी पी टीवी को कई चैलेंजों से गुजरना पड़ा था 1990 में सुबए बलुचिस्तान और सुबए सरहत में नश्रियात का दाइरह वसी करने के लिए पी टीवी के तीन री ब्रोड कास्टिंग सेंटर्स ने काम शुरू किया 1990 में मुलक में खेलों के जिस सबसे बड़े मुकाबले का इहतेमाम किया गया वो साथवा वर्ल्ड कप हौकी टूनिमेंट था ये मुकाबले हौकी के सबसे बड़े स्टेडियम नैशनल हौकी स्टेडियम लहौर में 12 से 23 फरवरी तक जारी रहे फाइनल में हौलेंड ने पाकस्तान को एक के मुकाबले में तीन गोल से हरा दिया पी टीवी की इस कवरेज को बेरू ने मुलक भी पसंद किया गया यह तो मैंने सारी दुनिया में केलों के मुकाबले देखे हैं जिन में ऑस्टेलिया इंगलेंड जर्मनी हौलेड यह तमाम मुमालिक और इसके अलावर भी बहुत सारे मुमालिक शामिल हैं इन सब में अगर मैं बिलकुल सही बात करूँ तो अगर मेरा असेस्मेंट यह है कि दुनिया में नमबर वन जो स्पोर्स का कवरेज है वो अस्टेलिया का है और अगर उसके बाद अगर आप देखें तो वो कवरेज भी पाकिस्तान का है उनीस सो नववे में इंतखावी जोश खरोश एक बार फिर अपनी इंतहा को पहुच गया 24 अक्तूबर को कौमी और 27 अक्तूबर को सुबाई असेम्बलियों के इंतखाबात का इनिकाद हुआ पी टीवी ने हस्पे रिवायत खुसूसी नश्यात पेश की नताइस से फौरी आ गही बेलाख तज्जियों और दिल्चस्प और तफ्रीही प्रोग्रामों से लुथ उठाने के लिए रत जगे हुए जनवरी 1990 से हर महीने एक उर्दू फीचर फिल्म दिखाई जाने लगी 1990 में करारदाद पाकिस्तान की मन्जूरी की गोल्डन जूब्ली मनाई गई पी टीवी ने 16 फर्वरी से जिन्दबाद पाकिस्तान के उन्वान से सिल्सले बार दस्तावेजी प्रोग्राम पेश किये इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान की इंत्याजी खुसूसियात और आलमी बरतरी का आहाता किया गया कारवान आजादी तहरीक आजादी के नामवर रहनमाओं के बारे में खुसूसी दस्तवेजी प्रोग्रामों का सिलसला था ये प्रोग्राम नश्र मुकरर के तौर पर कई बार पेश किये गए ये नाहिद हसन जैदी की कावश थी इक्रा की जगा अलकिताब का आखाज हुआ इस प्रोग्राम में गुरानी आयात की रोश्री में हुकुक लिबात की तालीम दी जाती थी मेजबान इखबाल फरीडी, करप वहीद जफर कास्मी, पेशकर शाहीन अंसारी काईनात के रंग में बच्चों को काईनात के बारे में आरिफ अबासी ने बड़ दिल्चस्प अंदाज में मालूमात फराहम की ये प्रोग्राम फयाज बेख ने पेश किया कोईटा मरकस से बच्चों की गैलरी को बच्चों ने बड़ी शौक से देखा इसे अधर मंगी ने पेश किया सनाए कुद्सी के उल्वान से माह रमजान मुबारक में जान मुहम्मद कुद्सी की मशूर नात मरहबा सेयद मक्की मदनी अरवी के पर तजामीन पेश की गई इस पर डॉक्टर अबुल्ले सिद्धी की तपसरा करते थे मेजबानी के फराइज आफ़ताब रिजवी ने अंजाम दिये देखने में ये आया कि रमजान में चुके एक खास माहूल होता है जो के मधभी रंग जिस पे बहुत जादा होता है तो लोगों ने ना सिर्व इस परोग्राम का इंतिजार किया बलके इसको पसंद भी किया और बहुत ज़्यादाद में लोगों ने अपनी आरा से हमें मुद्तिला किया साथ साथ मर्दों के शाना बशाना मुख्तलिफ शोगों में काम करने और नुमाया मकाम रखने वाली खवातीन के साथ गुफ्तुगों का एक प्रोग्राम सुल्ताना सिद्योकी ने पेश किया इसकी मेजबान महताब अकबर राशिदी थी 1990 के दोरान में 17 ड्रामा सीरियल और 4 सीरीज पेश की गई कोईटा मर्कस का मदार एक ऐसे मासूम नौजवान की कहानी थी जिसे हिरोईन की स्मगलिम में गलती से मुनविस कर दिया गया था तहरीर अब्दुरौफ खालिद पेशकश सज्जाद एहमद पिशावर मर्कस की बारिश में कौसो गज़ा के सारे रंग मौजूद थे मुसनिफ डॉक्टर डैनिस आइज़िक और प्रोडियूसर जहां जेप सुहेल फ़कास के लिए फुचा का मेरे बेटे की परवरिश के लिए मौज़ू नहीं है मुन्नू भाई और यावर हयात ने जील में अनोखा तजरुबा किया उन्होंने 1971 में अपनी ही पेश किये गए सीरियल जजीरा को आगे बढ़ाया इसके किरदार उम्र में बड़े हुए तो नई कहानियों ने जनम लिया कि शर्गडवी दे लामा की आएं पहलें आपको मकान देखाता हूं क्राया बाद में देखने हैं आएं चले समय गालो मत्यकनाल देख लेकिन चुपचे पीचते समय कालो मत्यकनाल देख लेकिन बादब बामलाहिज़ा में अथर शाखान में बादशाहों, शहजादों और महलाती साज़िशों पर मबनी पैरोडी तर्स के खेल तहरीर किये प्रोडीसर कासिम जलाली ने अदाकारी के जोहर दिखाए ये हैदर इमाम रिजवी की पेशकश थी तुमने हमारी आँखों में धूलचों की बिरादर इस बती हमें एक खंजर तौफे में पेश किया और कहा कई हजारा शर्फियों में खरीदा है जबके वो खंजर उस बुड़े सिकंदर का था चाकर आजम में सूब बलुचिस्तान के अजीम हीरो के अजीम कार नामों को बड़ी खुबसूरती से मनजर आम पर लाया किया मुसनिफ अताशाद पेशकश दोस्त मुहमद किशकोरी इसे इस तरह ना लोटाओ इसका तकदस हमारे खुण में रजीब बसीर रवायत है और इस मौके पर खुण बहाने से नराव अपने खुण से नराव है खाहिश, फिल्म स्टार रानी की पहली ड्रामा सीरियल थी जो उनकी फिल्मों ही की तरह मकबूल हुई तहरीर असखर नदीम सेयद, प्रोड्यूसर राशिद डार मेरा शोहर है यही तुमसे रहाई चाहता है और अब तुने इस कार में मेरी बीरी बंकर रहना है या अपने पुतर नीमा बात यह है कि प्रोडेक्शन टेक्निकली बहुत तरक्की कर गई और जब चीज सजी सजाई हो खुशूरत नदर आती हो तो अट्रेक्ट करती है और जब चीज एट्रेक्ट करती है तो आप चाहे उसमें कल्चर नजर आए नाए चाहे आपका कल्चर की निगेशन हो रही हो आप उसको देखते हैं और जहन उसका असर लेता है इस से बचने के लिए हमने तैयारी नहीं की इस बात के मुझे दुख है तो इस खुश्वेमी में है कि जनाब कोई बात नहीं हमारा ड्रामा आज भी बहुत अच्छा है हमारा ड्रामा आज भी उतना अच्छा नहीं है टैलन्ट वाई अच्छा है वार एक्टर अच्छे हैं वार राइटर अच्छे हैं वार पस टैलन्ट हमारा उस कहानी है बाहर की दुनिया में कहानी खत्म हो रही है लेकि हमारे पास कहानी है यही एक मजबूत बात है लेकिन कहानी में नई जहतें तलाश नहीं की जा रही है ड्रामा सिरीज वक्त का आस्मान में कासिम जलाली वे जदीद दौर में साइंस और टेक्नलोजी की तरकी और इन से पैदा होने वाले मसाइल को अपना मौसू बनाया उन्नी सो नवे में इस सिरीज के छे और उन्नी सो एक्यानवे में पाच खेल पेश किये गए ज्यादा कहानियां सभी मोसिन ने लिखी आई ड़ी ओ ड़ी आई कांट बिलीव इट ड़ी ये मेरी फूल जैसी पच्ची के लिए पासा रहे फूल और ये मारी पसंदेदी चीज चाक्लाट ये में लोग जब रच्चे थे तो हम नानी दादी राद बजुकों से कहन्य सून के जबान हुए और से बले इचे मॉरल बले इचे अज़ बाख लेते थे वासकल के जो बच्चा है वो तेलवीजन देखता होज़वान हो रहा है तो न तीज़ यह यह वो उससे जोख्ष कर रहा है जारे ऐच्चे पहलूं मिले रहा है और बुरे पहलूं मेरा जिसका माराः यहारा आथ जिसका आम है याने athletes कुसम की उसकी तालिम हो रही है लहू तरह करांची मरकस का मुसीकी का एक मुन्फरिद प्रोग्राम साबित हुआ इसमें रफद हुमाईयों ने मिहनत कशों के मतालग गीप पेश किये अपने पुशिया अपने ओए और लाहरे कब हुआ लहूर मरकस से लोग मुसीकी परमवनी प्रोग्राम महकार ने भी मकूलियत हासिल की पाकस्तान वंडरलेंड ओफ हैंडी क्रैफ्ट में मुल्क के मुक्तलिफ इलाकों की दस्टगारियों की अकासी की गई 1990 में नई देली में एबी यू के जेरे तहत बच्चों के प्रोग्रामों के मकाबले में अलिफ से ये को खुसूसी सर्टिफिकेट दिया गया इसकी प्रोडियोसर अनीला शाहिंग थी प्रोग्रामों के अच्छा नहीं होता जब तक पूरी प्रोग्रामों के उन करके इसे पूरी मेहनत से नहीं बनाया था लेकिन इसे मुकाबले में भेजा गया और एशिया पैसिफिक कंट्रीस में जहां पर बहुत ही टेक्निकली सांट मुमालिक हैं जिने आस्ट्रेलिया जपान जहमनी जैसे मुमालिक भी शामिल थे उन मुमालिक के मुकाबले में यह वाड लेकर आया और यह किनन पी टीवी के लिए और जाती तौदे मेरे लिए यह बहुत बड़ा एजास था 1991 में भी पी टीवी ने आस्माने वक्त पर नई कहकशाएं सजाइं बर्याजम एंटाक्टिका के बर्फजारों में जनवरी एक आनवे में बानिय पाकिस्तान गायदियाजम मुहमद अली जिनाह के नाम पर जिनाह स्टेशन कायम किया गया पी टीवी के प्रोडियूसर खालिद महमूद जैदी ने भी इस दुश्वार मुहम में मुल्क की नुमाइंदगी की कराची टेलिवीजन स्टेशन की इमारस से मुल्हिक ये सड़क पी टीवी के एक मशूर प्रोडियूसर के नाम पर शहजाद खलील एविन्यू कहलाती है इसका इफ्तिता 28 नमबर को किया गया संग संग चले के बाद लहोर से आगन आगन तारे का आवास किया गया ये प्रोग्राम अब भी जारी है इसमें मुसीगी खलील एहमत तर्टीब देते हैं पाकस्तानी अदब साल बसाल एक ही आतकार महाना प्रोग्राम है हर प्रोग्राम में एक साल की अदबी सरकर्मियों का आहाता किया जाता है रवायती खुश्क अदबी प्रोग्राम के बजाए प्रोडिوسर तारुख जमील ने इसे अपनी काविच से एक दिल्चस्ट प्रोग्राम बना दिया प्रोग्राम की मिजबानी के फराइज रहात कास्मी ने इन्जाम दिये है इसके मुदीर मुदबिर रिज्मी है और आजकल ये ताजदार आदम पेश कर रहे हैं अदेन कास्मी सहब ये बताईए कि क्या पी टीवी के मौजुदा अदबी प्रोग्रामों का मेयार रूबा जवाल तो नहीं नहीं मैं समझते हूँ कि बाकाइदा यानि बहुती तद्रीजी अंदाज में तरक्य हुई है हर लिहाद से प्रोडक्शन में भी ये फोटोग्राफी में भी और जो माहौल तखलीक करते हैं आप ड्रामों में उसमें भी मुबाहिसों में भी और इसमें गानों के जो प्रोग इनके प्रोग्राम जो है वो इन हताथ पसीर है मैं समझता हूँ कि तरक्य पसीर है चैए अपरेल को इदिल फितर के खुसुसी शो इस्टूडियो ढ़ाई की मेजबानी अनवर मखसूद में चैए माह बाद ये शो एक मुस्तखिल प्रोग्राम की हैसित से शुब किया गया इसकी हिदायात मुसिन अली ने दिए हाँ है अचनान समी की खुबसूरत आवाज और पाकस्तान के हसीन मनाजर ने बहता दर्या को नवमगी बखशी ये खुजा नजमलहसन की पेशकश थी देहता दर्या रात बनी थी चांद की उसमें नाओ चली थी दर्या बार हुआ दर्या बार हुआ तीस सार की दगन नक्षे आई नाए फंड बी टीवी का सफ़र पहुचा है करकर दो अगस्त को एराक ने पोयद पर हमला कर दिया खलीच की जंग ने इस खिट्टे को भी मुटासिर किया हालात-हजारा के प्रोग्रंओ के अलावा पीटीवी के दीगर प्रोग्रामओं में भी इसके असराद देखने में आये रात वेट और हवा में खलीच की जंग के अल्मियों को मौजू बनाया गया ये असरी मसाइल पर पीटीवी की एक और यादगार पेशकश थी हिदायात काजम पाशा तहरीर हमीद काश्मेरी फिशार में अयूब खावर और अमजद इसलाम अमजद ने बदी के अंधेरों में सच्चाएं की किरन को जिन्दकी का सरमाया करार दिया पाले शाह वादी जोग के वो मर्द मुजाहिद थे जिन्होंने तवील अरसे अंग्रेजों से जंग लड़ी और उन्हें पस्पा होने पर मजबूर किया तहरीर जमाल शाह पेशकश सज्जाद एहमद मेरी दामस में तो पहले ड्रामा इलामती ज्यादा था आज कल ड्रामा ज़रा रेलिस्टिक है बलके मैं तो यह कहूंगा कि ज्यादा होता जा रहा है अगर जहां तक प्रड़क्शन वैल्यूस का का अलुक है पहले भी आच्छे और बुड़ ड्रामे वह करते थे आज भी कभी कभार अच्छा ड्रामा हो जाता और अक्सर बुरे ड्रामे वह करते हैं हाला के बीस या पच्छी साल पहले साइंसिशिप के हवाले से दौर ज्यादा लिबरिल था लेकिन उसके बावजूद इनाम थी अंसर का ज्यादा होना मेरी समझ से बाहर रख लगए बयाबान जिन्दगी के खारजार की दास्तान थी मुसन्निफ डौक्टर मुहमद आजम आजम हिदायात फर्मान लाजान मजबूर हैं मुझे महाँ एक मही नहीं रख पड़ा बामी के बगएर ये घर ब्रकुर सुना सुना सा लगता था उनकी आते ही मेहले का समाओगे पाकिस्तान टेलिवीजन ने इतनी तरकी कर ली है कि अब उसके ड्रामे अटक्तिस मुमालिक में देखे जाते हैं और पसंद करते हैं लोग गो के पिशावर टेलिवीजन बाद में बनना और हमारे यहां के जो ड्रामे हैं वो बाद में टेले कास्ट हुए हम इंशाला कोश प्रामे और संटरों से बेहतर होंगे मुकदमे कश्मीर में कश्मीरी मुसल्मान अक्सरियत पर बरसा बरस से होने वाले मजालिम को एक मुकदमे के जरीए बहुत खुबसूरत अंदाज में पेश किया गया महराजा गुलाब सिंग लॉड माउंट बैटन और शेख अब्द उसनावाजा और सच के सिवा कुछ नगें। और जिसके बारे मेल्म हो जाए उसकी इज़त की जाती है मेरे नजी कोईटा टेलिवियन में तीन नौ के ड्रामे पेश किये गए हैं एक तो बन्याई तोर पर जो के रवायात और कल्चर्स की बन्याद पर है दूसरे वो ड्रामे थे के जो बलुच्टान की आउट डूर लोकेशन और फोटोग्राफिय पर बन्याद रखते हुए पेश किये गए लेकिन इन दोनों ड्रामों के लावा कोईटा टीवी से तज़रबाती नौईयत के और रुमैंटिक प्लेज और खालसतन माशरती प्लेज भी पेश किये गए और इन में च्छाओं, फासले, भंवर और इस तरह के ड्रामे शामल है तीसरी दुनिया में आबादी के बढ़ते हुए सैलाफ से जनम लेने वाले मसाइल को आहट में उजागर किया गया ये बोल्ड ड्रामा सीरियल, पी टीवी और अमेरिका की जॉन हॉपकिन्स युनिवरस्टी की मुश्तरिका काविश थी हसीन मुईन के लवजों की आहटों से साहरा काजमी ने खुबसूरत मनाज़त तख्रीम किये तान सैन, पी टीवी एकेडमी का एक यादगार आर्ट सीरियल तसलीम किया गया इसमें मुगल बादशा अकपर के दोर के अजीम मुसिकार तान सैन की जिन्दगी की अकासी की गई जेबब अख्यार ने तानी का किरदार बड़ी महारत से अदा किया अकपर का दर बार में जाएगा, बावरी होगी है अरे उसे पहले टांगे दोड़ के हाथ में दे दूँगा गेस्ट हाउस उनीस सो एक्यानमे बानुए की मखबूल तरीन ड्रामा सिरी साबित हुई इसके ज़्यादतर ड्रामे कैसर फारूद और सेयत शाकिल उजहर ने पेश लिये पचास मिनट की कॉमेडी बहुत कम हुई है दुनिया के किसी भी हिस्से में जो कॉमेडी आज तक होती रही है वो 25 मिनट की होती है पचास मिनट की कॉमेडी और वो मसलसल 52 हफते बगएर किसी ब्रेक के जिसमें इंट्रेस्टिंग बात ये है कि वो टीम वो सारी मौजूद है जिसमें स्टॉक केरेक्टर्स थे और कहानिया भी आती रही और चेंज होती रही अच्छी बात ये हुई कि नए-नए राइटर्स लिख रहे थे इसलिए नए-नए आइडियास थे तो मेरा तो ख्याल ये है कि पाकिस्तान टेलिविजन एक बेहतरीन काम कर रहा है जांगीर फातह आलम अजीम जांगीर खान की हायात और कारणामों पर मुश्तमिल एक खुबसूरत दस्तावेजी फिल्म शाहिदा श्वैब रिजवी ने तखलीम की दावत दी NHK International और ABU यानी Asia Pacific Broadcasting Union के ताबों से ये फिल्म जापान में सिर्फ 42 दिन में तयार की गई ये पी टीवी के लिए एक एजास था इसके प्रोडियोसर नाजम उद्दीन थे इसी साल पी टीवी की दस्तावेजी फिल्म Life in the World City of Lahore को दो बैनल अक्वामी एवार्ड मिले इसे 12 Pre-Futura Berlin और TransTel 1991 में खुसुसी डिप्लोमे से नवाजा गया इस तारीखी फिल्म की प्रोड़क्शन के फराइज शीरी पाशा ने अन्जाम दिये Bridging the distance में कदीम और जदीद जापान के दर्मयान जराइम वासलात की बड़ी हरसीन अकासी की गए इसे 35th Competition for Film and Video on Japan में प्राइज फॉर एक्सलेंट फिल्म दिया गया पासबान सिसले की दस्तावेजी फिल्म Corps of Engineers को 1991 में रोम में मुनकदा Fourth People in Army Flame Festival में खुसूसी इनाम से नवासा गया ये दोनों दस्तावेजी फिल्में इसान गादिर हाशमी की काबश थी मैं प्रोग्राम प्रोड़क्शन में 20 साल से जायर तजर्बे की रोशनी में ये कह सकता हूँ कि किसी भी दस्तावेजी प्रोग्राम की कामयाबी के लिए तीन चीजें अहम तरीन है अबल दस्तावेजी प्रोग्राम चुँके हकीकत पर मबनी तखलीकी अमल है इसलिए मालूमात और तहकीकी मवाद में कोई सुक्कम या तिशनकी ना हो दो, प्रोडियूसर और उसकी टीम यानी कैमरामेन और अंजिनियर्स आला फनी मयाद से मुजयन हो सुँ, दस्तावेजी प्रोग्राम हजारों बलके लाकों मनाजर से मिलकर बनता है जिने हम शार्ट कहते हैं, हर शार्ट की जुजियात में भी तखलीकी हुसन और जमारलियाती खुबसूर्ती को खसूसी एहमियत देनी चाहिए जो भी दस्तावेजी प्रोग्राम इन अमूर को मदे नजर रखकर तैयार किया जाएगा, वो नाजरीन के मैयार पर जरूर पूरा उत्रेगा तालीमी चैनल का आगाज, बी टीवी की तारीख का एक अहम संग्यमील था इसलामबाद के सेक्टर एच नाइन में ये पी टीवी एकड़मी है, एकड़मी से मुलह ये पी टीवी के तालीमी चैनल ईी टीवी की इमारत है पी टीवी की एन 28 सालगिरा के दिन 26 नवंबर 1992 को पी टीवी टू का इफ्ता हुआ, इसकी आजमाईशी नश्याद इसी साल जून में शुरू कर दी गई पी टीवी टू के पहले मरहले की तकमील पर 62 करोर 70 लाख रुपे खर्च हुए, जिसमें 50 करोर 70 लाख रुपे यानी 80.86 फीसद रुप्म जापान ने बतौर इमदाद दी पहले मरहले में जापानी और पाकिस्तानी हुनर्मंदों की काविश से सिर्फ दो बरस में इसलामबाद में एक मरकज और दीगर मकामात पर सोलारी ब्रोडकास्टिंग सेंटर्स खाइम किये गए और मुल्क की 56 फीसद आबादी और 24 फीसद रखबे तक पी टीवी टू की नश्रियात का दाइरा वसी किया गया पी टीवी टू से रोजाना औसातन साथ घंटे प्रोग्राम टेलीकास्ट किये जाते हैं निस सौ बानवे के दोरान में तेईस मार्च से लारलाई के री ब्रोडकास्टिंग सेंटर ने काम शुरू किया 25 मार्च को मेलबर्ण में पांचवे वर्ल कप क्रिकेट टूर्यमेंट के फाइनल में पाकस्तान ने इंगलेंड को 22 रंस से शिकस देकर पहली बार वर्ल्ड चेंपियन बनने का इजाज हासिल किया पी टीवी के तवसुत से ये यादगार मनाजर हम वतनों ने बराहे रास्त देखे पाकिस्तान टेली विजिन बाहिद दारा है इस मुल्क में जिसने के क्रिकेट को बहुत जादा फरोग दिया है जिसकी बज़ा से लोग हमें जानते हैं वैसे तो हम मुल्क के लिए खेलते हैं हमार नाम बिल्कुल है मगर पाकिस्तान टेली विजिन का इसमें बहुत बड़ा हाथ है कि उसने क्रिकेट मैचेस घर घर में बचाया और पाकिस्तान का तकरीबन हर बंदा हम लोग पूरे क्रिकेट को बाई नेम बाई फेस जानता है इस अब टेली विजिन की मेरबानिया 14 अपरेल 1992 से हर हफ़ते एक उर्दू फीचर फिल्म दिखाने का सिलसला शुरू किया गया ड्रामी में पी टीवी ने एक और पेश रफ्ट की टेली थीटर के उन्वान से हर माह नश्रोने वाले लॉंग प्ले 16 अपरेल से हर हफ़ते दिखाये जाने लगे इसे हर मरकज अपनी बारे पर तयार करता है टेली विजन की उमर तो तीस साल हो गई लेकिन जिन्दगी टेली विजन की जो है वो दरसी मुस्तलिक हुई वैसे तो डिवलप करना चाहिए हो भी रहा तक्निकी इतबार से अधर वाइस लेकिन कुछ हाला तैसे हो गए हैं कि मैं समझदा हूँ थोड़ा सा असर पड़ा है हमारी इस प्रोडक्शन पर वगारे पर क्यूंकि हमारे आर्टिस्ट हमारे राइटर्स जड़ा ज़्यादा की जी हो गए 1992 के दोरान में पी टीवी के कई ड्रामा सीरियल्स ने मखबूलियत हासिल की मंडी में असर महम्मद खान ये पैगाम दिया कि माद्दी काम्यावियों से रिश्टे ज़्यादा एहमियत रखते हैं मंडी काजिम पाशा की पेश पश्टी अच आम दोर पर इस चीज के बारे में ये का जाता है कि जना आप बहार के मुमालिक की चीज़ें हम चूंके देख रहे हैं तो हमारे अंदर खराबियें पैदा हो रही है इसा नहीं है टेलिविजन के साथ एक मसला ये है कि टेलिविजन जो है आपकी रोज मर्रा जिन्दगी को ही उसी से उसका वास्ता होता है उसी को रिफलेक कर रहा हुता है वजाए इसके कि हम अपनी जिन्दगी को सुधारने की कोशिश करें और उसमें एक ऐसा रवईया अ एक और गाबल कदर कावश साबित हुई उन्नेस सो च्हासी में ड्रामा सीरीज दूसरा कदम के छे बरस बाद बानो फुटसिया ने ये सीरियल तहरीर किया इसकी हिदाया राशिद डार ने दी शुक्रिया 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 अपबा उससे बहुत दूर दिखाई देते हैं पिशावर मरकस से पेश होने वाले डॉक्टर डैनिस आईजिक के इस खुबसूरत सीरियल में तारिक साइद ने नए रंग भरे प्यारा सा लफ्स बोलते बोलते है चानक चुप क्यों हो गई क्या आपको अभी जुरत है लफ्स में किये गए इसहार की जुबैदा खातुन के मश्यूर नौवल उरुसा की रामाई तश्कील फात्म सुरया बजियानी की ये गासिम जलानी की एक और खुबसूरत बेशकर्श साबित हुई आरफा तो आरफा मैं उरुसा के मुटालख सोच हो कि उसको भी बड़ी आपकर सुबर्ट करता हूँ नहीं समझभा तुपारी आज तो ये कहा है आइंदा मैं नहीं सुनूगी महराब खांश शही जंग आजादी के एक अजीम हीरो की दास्तान शिजाद थी तहरीर ताज रइसानी कोईटमरकस से इसे इकबाल हैदर हने पेश किया टेलिवीजन ने हमारे अलगाई जबानों के तर्की टर्वीज में बहुत अहम किर्दार अदा किया और इसकी वज़े से टेलिवीजन के वज़े से हमारे पास बड़े बड़े अच्छे अच्छे अदीब और शायर और ड्रामनिगार जो हैं वो पैदा हो गए हैं और वो रहे हैं हसीनमुईन और मौसिन अली की टीम ने एक और खुबसूरत सीरियल कसक तख्लीक किया अच्छी है यह क्या चीज़ है आज ने मकबूलियत की नई मन्जिलें तेगी यह मुसन्निफा नाहित सुल्ताना अख्दर और प्रोडियूसर तारिख जमील दोनों ही का पहला ड्रामा सीरियल था मैं समझता हूं कि अगर टेलीविजन नहीं होता तो ड्रामा खत्म हो चुका होता क्योंकि फिल्में तो खत्म हो गई स्टेज की ड्रामों का जो हाले वो सभी जानते हैं तो ड्रामी की तरफ्टी में टेलीविजन का बड़ा हाथ है कोईटा मरकस से मुहम्मद नवाज मकसी ने लकीरें तखलिख की एडी बलोज की कहानी को अकरम जेब ने ड्रामे का रूप दिया बाबा मैं उसे बताओंगी कि हम भैर बक्रिया नहीं है 1992 से पी टीवी ने अपने ड्रामे के खत्ताम के बाद फनकारों के साथ शोस का सिलसला शुरू किया एक शाम कसक के नाम इस सिलसले की पहली कड़ी थी गुष्रांसारी की मेजबानी में ये शोग पासिव जलाली ने तर्टीब दिया ग्रीन कोल्ड में पशावर मिरकसे दुर महमद कांसी ने वादी सवाद के सरसबस जंगलाद और दीदजेब मनाज़र को अपना मौज़ू बनाया उन्होंने खुदरती माहौल और जंगलाद की शक्री में मौज़ूद की तहफुस पर भी तवज़ू दिलाई 1993 में पी टीवी ने नई मुसाफ़ते तैकी 10 अपरेल सेपहर 3 बज़े से मगबूल प्रोग्रामों को दुबारा नश्र करने का सिलसला शुरू किया 1993 मुल्क में छटे आम इंतखाबात का साल था अक्तूबर में होने वाले आम इंतखाबात से पहले पी टीवी ने तमाम हलकों और इंतखावी उमिद्वारों के मतालिब मालुमात फराहम करने के लिए खुसूसी प्रोग्राम पेश किये 1993 के दौरान दो नए रीब्राटकास्टिंग सेंटर खोले गए 14 अगस्त मुझफराबाद 23 अक्तूबर देह शाह मुरीद नवबर 1993 में 18 वर्ल्ड ओपन स्कॉश टोर्नेमेंट और इसके बाद वर्ल्ड टीम चैंपियनशिप की मेजबानी कराची ने की पाकिस्तान 6 साल बाद वर्ल्ड टीम चैंपियन बना पी टीवी की इस कवरेज को बराहरास दुनिया के कई मुमालिक में पेश किया गया 1993 के दौरान पी टीवी की प्रोग्राम के रूप और निकटान प्रोग्राम सापित हुआ ये 25 अपरेल 1993 से अब तक जारी है इसे एहमीद तहरीर करते हैं उसे जस्प और मालूमाती स्पोर्ट्स शो नाजरीन में बहुत मख़ूल हुआ इसकी मेजबानी आलिया रशीद ने की और इसे जमशेद फरशोरी और अख्तर वकार अजीम ने पेश किया अंकल सर्गन के खालिप फारुग कैसर सर्गन टाइम के साथ जल्वगर हुए इप्तिदा में उनके हमरा मेजबान शुमीम हिलाली थी और बात में उनकी जगा शेहनाज शेख ने ली सर्गन टाइम के प्रोड्यूसर कैसर फारुग थे नौजुलाई को निलामघर का नाम तारिफ अजीज शो रखा गया दो मई 1985 से नौजुलाई 1993 तक निलामघर के दूर में मजमुई तोर पर 415 प्रोग्राम पेश किये गए इस तरह निलामघर के दोनों अद्वार में 840 प्रोग्राम पेले कास्ट हुए कॉमिटी कॉमिटी पी टीवी का एक मुनफरिद शो था इसमें तारीख की तवातर से पी टीवी के मजाहियां प्रोग्रामों का जायजा लिया गया मेजबान बुश्रा अंसारी और रहत काजमी और हिदायात इक्वाल अंसारी अन्वर मकसूत ने स्टूडियो ढ़ाई पर पढ़ने वाली शेय से मात नहीं घाई और स्टूडियो पॉनित तीन लिखना शुरू किया और इसके जरीए नई पिसात सजाई इसकी हिदायात में मौसिन अली ने दिन मुस्तक्बिल शादाव माहौल क्यालूदगी के मौदू पर पी टीवी का एक यादगार शो था इसकी मेजबानी के फराइस अबैदुलाबेग और महताब अकबर राश्टी ने अन्जाम दिये इसे एस एम अन्वर ने पेश किया जनवरी 1993 में मलक अ तरन्नुम नूर जहां के सदबहार नखमों का सिलसला तरन्नुम दुबारा शुरू हुआ ये प्रोग्राम फर्रुख बशीर में पेश किया गजल का सफर में हजरत अमेर खुसरों से मौजूदा जमाने तक बड़े दिल्चस्प अंदास में घजल की गाईखी का आहता किया गया तहकीक अख्तर अली खां और मुसीकार नियास एहमद घजल का सफर के ज़्यादातर प्रोग्राम तारिख जमील ने पेश किये 1993 में ड्रामा सीरियल्स की तादाद मजीद बढ़ी 1992 में 24 ड्रामा सीरियल्स पेश किये गए थे 1993 में इनकी तादाद बढ़कर 30 हो गई अब खबरनामे के बाद भी ड्रामा सीरियल्स बाकाईदवी से दिखाये जाने लगे कोईटा मरकस से गर्द बात पेश किया गया तहरीर और या मकबूल जान हिदायात नुसरत ठाकुर इंतहा की भी नाजरीन में पजीराई की मुसनिफ शौकत के हर पेशकर्ष मुहमद बख्ष समीजों क्यों होते हैं तो मैं क्या कर सकता हूं इंता का करदार ये साथ जब मुझे पेश किया गया जब मुझे प्रोडूसर नियुक्त दिया तुमिनस में देखा कि ये बड़ा कम पड़ा लिखा आदमी है जो इसे मिली में मेंबर की हैसिया से आ रहा है और अब उसका नाम जो है मिनिस्ट्री पर सरे फैरस था तो मैंने उस वडेरे को सामने रखका और मेरी जो अपनी जाती जो अब्जर्वेशन थी मैंने उनको रखा और मैंने ये कोशिश की कि मैं आवाम तक ये पहुचा सकूं कि देखें ये कम पड़े लिखें जो मेंबर आप सेलेक्ट करके और मुस्तंसर हुसें तारड की उम्दा तहरीर में नाजरीन को हर हफ़ते इसके इंपजार पर मजबूर कर दिया मैं ये समझता हूँ कि कोई भी जो तहरीर है उसका कोई ना कोई इंपक्ट कोई असर होना चाहिए उसको मुआशरे के जो ठहरे हुए जोहड़ है कोरप्शन के और बेंसाफी के उनमें इरताश पैदा करना चाहिए और मत्बूलियत मेरे हवाले से एहम चीज़ नहीं है बलके ड्रामे का इंपक्ट होना चाहिए उसका असर पढ़ना चाहिए पूरे मुआशरे पर प्रजियबर्ट के मश्यूर नौविल नौरीना को पिशावन मरकस से यूनुस क्यासी ने ड्रामी के कालिब में ढाला नाजरीन के इस पसंदीदा सीरियल के पोडियोसर अतियत अहमत थे कोई फाइदा नहीं ड्याडी पूछने का जो सिर्फ हिंसों की जुबान समझते हैं आहर के बाद निजात में बड़े मौसर तरीके से बढ़ती हुई आबादी से पैदा होने वाले मसाइल की तरफ तवज़ो दिलाई गई ये सीरियल भी बड़ी मकबूल हुई पी टीवी ने इसे भी अमेरिका की जॉन हॉपकिन्स युनिवरस्टी के तावन से पेश किया हिदायात साहरा कास्मी और मुसनिफ अस्खर नदीन सेयत जबैदा खातून के नौवल किरन की ड्रामाई तश्कील खालिद अहमत ने की घरेलू खवातीन में मकबूल इस सीरियल की हिदाया कंबर अली शाह ने दी जहां तक मैं समझ पाता हूँ के पाकिसान टिल्विजन ने ड्रामे का अपना एक स्कूल आफ फार्ट क्रेट किया या बनाया है जिस पे किसी और मीडियम की चाप नहीं है खसुसन फिल्म की कोई चाप नहीं जब के बाकि मुमालिक में यह हुआ कि जब उन्हें टिल्विजन शुरू किया तो उस पे फिल्म की चाप जरूर रही लेकिन टिल्विजन ने प्योर टेली प्ले का रिवाज काई किया ड्रामा सीरियल्स के इस दौर में सीरीज के जरिये नाजलीन की तबज्जो समेटना एक कारेदारत है पसे दीवार जिन्दा जनम लेने वाली सच्ची कहानिया रोजन जिन्दा में शाहिद अगबाल पाशा ने बड़ी महारत से पेश की ये पी टीवी की एक मकबूल सीरी साबित हुई जिया एहमद आवान की तहकी को हमीद काश्मेरी ने जिती जाकती कहानियों का रूप दिया अगर आईशा बेगम की पाक दावनी साबित नहीं हो सकी तो फाजल वकील इसकी बड़ चलनी का भी कोई सुबूत पेश नहीं कर सके 1993 की लॉंग प्ले अब मेरा इंतजार कर को एबी यू एवोर्ट से नवाजा किया इस लॉंग प्ले में आखरी मुगल ताइटार बहादुशा जफर और उनके एहद के पूरे कर्प की बड़ी खुबसूरत अकासी की गई ये नौरुल हुदाश्या और इकबाल अंसारी का एक हसीन फन पारा था पाकिस्तान तेलिविजन ने ड्रामा एक मिशन के तौर पे किया और एक सोशल वर्क के तौर पे किया मैं हमेशा यह समझता रहा हूँ कि मेरा रूल एज ड्रामा प्रोडूसर यही है कि मैं एक सोशल वर्क कर रहा हूँ क्योंकि जब भी हम किसी डिवलिपिंग नेशन में हम पैदा होने वाले जितने लोग हैं हम लोग बड़े सैंस्टेव होते हैं अपने सुसाइटी के हवाले से अपने इंवार्मेंट के हवाले से और बड़ी कोशिश में लगे वे होते हैं अगर हम मीडिया पे हैं कि हम किसी तरीके से सुसाइटी को अप लिफ्ट करें तो मेरा खाल है कि ड्रामा टेलिविजन ने ये वाज़ तोर पे अचीव किया है कि इसने लोगों को रियलाइज करवाया है कि वो अपनी गिवन सिचुएशन को बेतर करें 15 जनवरी से मवासलाती सैयारे एशिया सैट के जरिए पी टीवी की नश्रियात बैरूनी मुमालिक में देखी जाने लगी यकुम सितंबर से पी टीवी की सुभों की नश्रियात भी मवासलाती सैयारे के जरिए बैरूनी मुल्क दिखाई जाने लगी अमेरिका में पंधरमा वर्ल कफुटबॉल टूर्मिन्ट 17 जून से 17 जुलाई तक मुनकित किया गया फाइनल में ब्राजील और इतली मुकाबलाए इस साल मार्च के महीने में सोलवें चेप्टिन्स ट्रॉफी वर्ल्ड होकी टॉर्नमेंट का इनकाद नेशनल होकी स्टेडियम लहोर में किया गया पाकिस्तान ने 14 बरस बाद ये टाइटल जीता इटीवी की टॉर्नमेंट कवरेज को बैरून मुन भी बहुत पसंद किया गया एक तवील अरसे जारी रहने के बाद तफ्हीम दीन की जगा अप्रेल 1994 में ताज़दार आदिल ने प्रोग्राम तीनों दुनिया का आगास किया तीस जनवरी से नईम बुखारी गैस्ट आर के मेजबान बने प्रोडियूसर अमजब बुखारी और अख्तर वकार अजीम नौ अगस से इसलाबाद मरकज से एक और स्टेट शो सरगम सरगम फिर सरगम शुरू किया गया तेहरीर फारुग पैसर पेशकर नजीर आमिर पी टीवी के लाइसंस याफ्तगान के लिए तकसीम इनामाद के सलसले का आखास ग्यारा मैई से इसलामबाद मरकज ने किया मेजबान, कुरतुल एन, तहरीर, फारुग कैसर, प्रोड्यूसर, अमजद दुखारी और आरिफ राना इस साल तारिक अजीज शो ने एक और अदम आगे बढ़ाया छे अगस्त को शार्जा में रिकॉर्ट किया हुआ शो पी टीवी से पहली बार पेश किया गया यंग तरन में नए पॉप ग्रुप्स को मतारिफ कराया गया, इसके ज्यादतर प्रोग्राम शाहिद अकबाल पाशा ने पेश किये मारवी के फ्राप में सब ही मुब्तिला रहे धर के रेकजारों में परवान चहनवाली मारवी को नूरूल हुदा शाह ने आज के सिंद में तलाश किया इस मखबूल ड्रामा सीरियल की प्रोविसर सुल्ताना सिदीकी थी सही बयान दू, तो सुन सकेंगे आप फन की दुन्या में टेल्वेजन ने जो का रहे नमाया सरजान दी है मेरा ख्याल है कि वो ताइफ के काबल है कोईटर मर्कस के सिरियल धुआ को कोई फरामोश नहीं कर सकता प्रोडियोसर सजाद एहमद ने नए मुसन्निफ आशिर अजीम और नए अदाकारों की टीम से इस तरह काम लिया कि वो किसी को अज़नदी नहीं लिए आशिर अजीम ये बताईए कि क्या आपने धुआ में जो ख्याल पेश किया वो हमारे माशरे में मुम्किन है प्रोडियोसर जेब शाहिद ने कोईटा मरकस से एक और मकूल सीरियल शेहरजाद पेश किया इसकी हर किस्त इंतजार बढ़ाती चली गई शेहरजाद औरिया मकूल जान ने तहरीर किया जहरबाद में जाली सर्मायकार कंपनियों को स्केंडल की बड़ी खुबसूरत अकासी की गई मसन्निफ डॉक्टर तारिख अजीज प्रोडिसर राशिड़ डार जहरबाद में शुडाद हाश्मी ने एक यादगार किरदार किया आपने तीन ही नहीं लोगों की दुनिया भी सवारती है अब पिछले एक साल से ड्रामे में बड़ा वाज़ फरक आया पिछले 10-15 साल में अगर आप देखें तो हमारा राइटर हमारा प्रडूसर अपर क्लास दिखाता रहा मिडल क्लास और लोवर क्लास को और वो दोनों क्लासें फरस्टेट होती रही हमारा हमारी बच्ची हमारा बच्चा हाई ये कितने खुबसूरत परदे हैं कितने ग्लैमरिस ड्राइंग रूम्स हैं ये दिखाते रहे कांटेंट क्या था एक लड़का लड़की इश कर रहे महासरा में कश्मीर के मखलूम अवाम पर तंग किये जाने वाले महासरे को मौजू बनाया गया इस मकबूल रामा सीरियल पर बड़ी मिहनत की गई पेशकर शाहिद महमूद नदीम और शराफत नकवी बलाओ की तपिश को भी नासरीन ने बड़ी शिद्दत से महसूस किया तहरीम अजगर नदीम सीद हिदायत शौकत जैनुल पाविदीन दूंगरू तुझे कितने मारका है के बाहर बैठा कर हर वस यहां भी घुसा रहता दूँ इत्राफ की मख्मूलियत का सब ही ने इत्राफ किया कहनी एमिर रहत ड्रामाई तश्कील हमीद काश्मीरी और पेशकर्ष काजिम पाशा अच्छे वह आप लोग बाते करें मैं आपके लिए चाहला आती हूँ आज टेलेविजन को हमारे मुल्क में आए हुए 30 साल हो गए और ये 30 साल काम्याबी के 30 साल है सारी दुनिया में टेलेविजन का मकाबला फिल्म से था यही सुरत हाल हमारे आमी थी मगर देखते ही देखते टेलेवेजन पूरे मुल्क पर चा गया और टेलेवेजन ने अपने मेयार को हमेशा बेहतर बनाने की कोशिश की पी टीवी की एक और शहकार ड्रामा सीरीज साबित हुई इसमें एहमद नदीम कास्मी की यादगार कहानियों को ड्रामे का रूप दिया ज्यादतर कहानिया अयूब खावर ने पेश की जितने आने बनते हैं अकर उनसे एक दिन पहले भी तो यहाई तो मैं तेरी टांगे तोड़ दूगा गंदारा तहजीब के एक और मरकस ट्रेक्सला के बारे में एक दस्ताविजी फिल्म मशकूर एहमद नज्म ने बनाई विमन इन डवलप्मेंट में पाकिस्तान के मुखतलिफ इलापों की तरकी में खवातीन के किरदार की अकासी की गई हिदायत नर्गिस हाश्मीर खालात हाजरा की शोवे ने नित ने प्रोग्राम शुरू किये प्रोग्राम को नाजरीन के लिए दिल्चस्प बनाने के लिए प्रोग्रामों की हयत में तब्दीलियां भी की 1994 पी टीवी की तीसवी सालगिरा का साल इस मौके पर खुसूसी प्रोग्राम पेश किये गए कोईटा मरकस से टीवी क्विस प्रोड्यूसर अकबाल हैदर कराची मरकस से पी टीवी का सफर पी टीवी के पाँचों मरकस को शामिल करते हुए एक ग्रैंट शो का इहतिमाव देखते ही देखते टीस साथ बीट गए कल के बहुत से फनकार आज बहुत बदले-बदले नजर आती है चुप कर जा ना कर शो नहीं चलना तेरा जो कंडे उत्ते बेड़ी डूप गई साथ दिल दिया दिल विच रहियां चांचर पगदीर गुद्वी नर्ड कांच सबना नुचेर कांच सस मूवी आख दी निरान नूवी आख दी सस मूवी आख दी निरान नूवी आख दी मेरे वंगा देवो निपवा पापो मैंनू तेरी सावंग अहवाला आनी गया मैं दिखाऊं वो रंगों की जादू गरी लोग सोचे ये नारी है या जलपरी कहां कहां चुपोगे तो आखों से तो दी छुपा है चानद भी नारों से यहां हूँ मैं कहां हो तुम नहीं जाने क्यों ही दिरम चलता है पीटीवी की तारीख के सफाद उलटते हुए कई दिल्चस्प इनकिशाफाद अवामी मखबूलियत के बाद 1974 और 1975 में दोबारा तयार किया गया और दूसरी बार भी इसने मखबूलियत के नए रेकॉर्ड काइम किये छे मर्दों को भी पीटीवी से अनाउस्मेंट का एजाज हासिल हुआ आईए तीस्वी सालग्रा के इस मौके पर पीटीवी के मतालिख चंद शखसियां से उनकी राए पूछते हैं टीवी का को प्लेटफर्म को पकरना नहीं चाहता था और भागता था दूरी पब्लिक सिटी से लेकिन खुस्बस सुजाद में चेहरे में मुझे लेकर आई कोई नो कोई तरीके से किसी ने इंगल से मुझे तयार कर लिया लेकिन उसका फायदा यह हुआ कि उस दिन से मेरी इंसानियत का जो पेगाम की प्रदा जो है वहाँ से चली इसमें तीस साल में एक टीम वर्क हुआ है एक बहुत खुबसूरत टीम वर्क का हुसन सामने दिखाई देता है मसलों राइटर अपने कलम के जरीए से टेकनिशियन्स अपने तजिर्बे की रोश्री में इस हुषन में तीस साल से एदाफा करते हैं। ज्यादा पाबंदी वाली ज्यादा तंग नजरी वाली लोग जो घर में बच्चियों के पर तंग नजरी करते हैं वोई लड़किया हमारे पास आती हैं घर से तंग आके कि हमारे घर में कोई भी मतलब तफरी सामान नहीं मौजूद स्पोर्ट्स की तरकी में बिलाशुवा पी टीवी ने बहुत अहम किरदार अदा किया है और आज हमारे मुल्क में स्पोर्ट्स को जो इतनी मकबूलियत हासिन हुई है उसमें बिलाशुवा पी टीवी का एक बहुत बड़ा अहम किरदार रहा है और इस मौके पर मुझे अप सब्सक्राइब करके सुनाओ तो मैंने कमेंटरी सुनाई 3-4 मिनट सुनने के बाद उन्हें जो पहला लफ्स कहा वह यह था कि चलेगी पी टीवी प्रोग्रामों ने खावातीन में सिर्फ फैशन ही को पाफुलर नहीं किया है बल्के उन्हें अपने हकुक से आगही भी दिये तीस बरसों में पी टीवी का सफर आगे और आगे की जाने जारी रहा कुंदी 3 सालबाद इस सजौत जौरानवे में चथी टी वी सेंटर। ट्रीवड गास्टंग इस निस सो जौइट में एक भी नहीं निस सो चौरानवे अड़शी नश्रियाद का धाएरा 9 सो चौन सोट में नौ अशारिया तीन जूफीस दाबादी 1994 में 87.82 फीसद नश्मियादी रखबा 1964 एक फीसद 1994 अटिस आशारिया नौ दो फीसद हमला 1964 में 36 1994 में 5901 पी टीवी की तारीख के कई बाब बहुत रोशन है पी टीवी का तवील तरीन अर्से से जारी रहने वाला प्रोग्राम बसीरत तवील तरीन ड्रामा लम्हें जिन्दार रहेंगे प्रूइसर इश्रक अंसार्ण तवील तरीन अर्से मसलसल अनॉसमिन्ट उध़ाला यासमी Newman 11 बरस माकामी तूर पर सबसे जादा زबानों में खबरे पेश करने वाला मेर्कस कुईटा चार जबाने उर्दू, बलोची, बरहवी और पश्टि तीस साल में सबसे जादा ड्रामा सेरीज और सीरियल्स लहॉर मर्कस नीपेश किये सबसे ज़्यादा मुसीफी के प्रोग्राम नहोर मर्कज, सबसे ज़्यादा हालात हाजरा के प्रोग्राम इसलामबाद मर्कज, सबसे ज़्यादा मालूमाती प्रोग्राम कराची मर्कज पी टीवी की आमदनी में सबसे ज़्यादा हिस्सा उनासी आशारिया एक आठ पीसित कराची सेंस ओफिस बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा प्रोग्राम तहरीर करने वाले अफराद सबसे ज़्यादा अर्स जारी रहने वाला लाकाई को इस शोप परक तकरीबं तेरा वरस तवी तरीम सीरीज अलिफ और लून तीस बरसों में प्रोग्रामों पर मिलने वाले बैनुलबस् детей सबसे ज़्यादा सोला बैनुलबस्वामि अवोर्ड द justify फिल्म को मिले पिटी वी ने इन तीस बरसों में तरक्की की नई मनाजल तेकी 1964 एक हफ्टं एक ख़्यात लूरानिया 18 घंड de 1994 में 87 घंड 1964 में इश्तहारात का दोरानिया नौ घंटे 1994 में एक हजार दोसौ अस्ती घंटे 1964 में आमधनी डेर लाग रुग है 1994 में आमधनी एक्यासी करोड चोहतर लाग रुग है पी टीवी की सरगुजश्च जरगुजश्च नहीं पी टीवी ने गुजश्चता 30 बरस के अरसे में मुखतलिफ उलूम और खनून की तरवीच की पी टीवी के कारफुण 21 वी सदी के चैलन्ज से आगा है मुल्की सौफी सदी आबादी तक पी टीवी वी वन की नश्याद पहुचाने की कोशिश जारी है दुनिया से अपने नाजरीन को और खरीब दाने के लिए पी टीवी ने अपनी खबरों का मजमूरी दौरानिया भी बढ़ाया है पी टीवी से आठ मुक्तलिफ जबानों में खबरें नश्याद की जाते हैं अब हर हफ़ते कौम नश्यादी रापते पर कमस कम तीन सो नवव मिनट खबरें पेश की जाते हैं पी टीवी वन के प्रोग्रामों की बैरूनी दुनिया में बड़ी मांग है पी टीवी से एक मौाइदे के तहट शालमार रेकॉर्डिंग कमपनी पी टीवी के प्रोग्रामों को वी एचेस कैसेट्स पर मुंतफल करके घरेलू सारफीन को फराहम करती है पी टीवी माजी में बहुत से चैलेंज से गुजरा अब भी इसके सामने बहुत से चैलेंज मौजूद है इस वक्रे अर्स पर एक नश्रिया की जंग किसी फजा है हर सम्थ टीवी चैनल्स की यलगार है इस तलिसमाती स्क्रीन पर कभी शब नहीं होती एक दिन के खत्म होने से पहले दूसरा दिन शुरू हो जाता है रिमोट कंट्रोल में एक दुनिया समाई हुई है एक जुमबिश पर मनजर पदले जा सकते हैं अब नाजरीन को किसी एक चैनल के हिसार में रखना नामगिन है पी टीवी के तीस बरस माजी का हिस्सा बन जाएंगे आप पी टीवी का मुस्तप्ल कैसा देखते हैं यकिनां पी टीवी के तीस साल इस साल 26 नमंबर को माजी का हिस्सा बन जाएंगे और अगर हम सोड़ा साथ इसे की तरफ देखें तो एक बड़ा खुशाइन से एहसा होता है कि एक ऐसा इदारा जो दो तीन कवरों की एक तक्रीबन जिसको जोप्रा नुमा इमारत कह लें या बैरेक्स थें उसमें लाहूर में जहां शुरू हुआ उससे वो तरकी करके आज इस मन्जिल तक पहुचा है कि उसके पास पांच स्टेशनों का एक नेटवर्क है इसके अलावा एजूकेशनल टीवी का एक सिलसला है और इस लिहाद से जो काम पचास आदमियों ने शुरू किया था और जहां अब खुदा के खजब से छे हजार अफराद जिसके लिए काम कर रहे हैं वो यकीनन एक बहुत बड़ी तरकी और बड़ी मन्जिल की तरफ पेश कदमी से ही इसको ताबीर किया जा सकता है यकीनन ये एक बहुत बड़ा कदम था जो इस साल जनवरी में उठाया गया के टीवी की नशियाद जो पहले सिर्फ माइक्रोवेव ट्रांसमिशन तक मेदूद थी उनको सैटलाइट पर हम ले गए और अब ये नशियाद 36 ज़्यादा मुलकों में देखी जाती है और उसन भी की जाती है ये एक ऐसी अचीवमेंट है जिस पर पी टी वी और उसके कार्पुन जितना फखर कर सके वो बजा है ये तो हमारा हाल है और मुस्तक्बिल यकीन अगर हम नए ट्रांसपॉंडर्स या नए सैटलाइट के जरी अपनी नशियाद और दूसे मुलकों तब पहुंचाना चाहें एक मुक्तसर जाइजे की सूरत में अब हमारी ज़्यादा कोशिश ही होगी कि हम अपने प्रोग्राम के मंदर्जात या कल्टेंश के इनको कैसे हैं उनको बेहतर बनाएं और इस तरह हम उस चैलेंज का मुकाबला कर सकें जो आज के मीडिया रिवलूशन के हवाले से हमें तरपेश है जिसको यूँ कहा जाए तो गलत नहोगा कि इस यलगार से जो मीडिया के हम पर हो रही है उसमें अब खिलकी दरवाजे च्छतें कोई भी चीज महफूज नहीं हैं हम दुनिया के मुक्तलिफ अलाकों से ये प्रोग्राम हमारे घरों तक हमारे बेडरूम्स तक पहुच रहे हैं और उसमें हमारा पहला पहली कोशिश ये होगी कि हम अपनी अगदार अपनी वैलियू और अपने जो हमारा विर्सा है हम उसके हवाले से प्रोग्राम करें और ऐसे प्रोग्राम करें जो हमारी खांदानों के तमाम अफराद एक साथ बैठ कर देख सकें औ वो ये है कि जो मैंने जो बेरूनी नश्रियात देखी हैं और जो हम देख रहे हैं उसमें जादातर मुझे ये महसूस हुआ कि हमारे अपने कल्चरिल बैग्राउंड में हमारे थमाम खांदान के अफराद बैख कर ये प्रोग्राम नहीं दे सकते और ये मसला सिर्फ हमारा ही नहीं ये उन अरब मुलकों का भी है जहां ये प्रोग्राम इसी तरह पहुँच रहे हैं ये हमारे मश्रिक में वाकि मुलकों का भी है बहाला जहां हमारी अख़दार से मिलती जूती अख़दार मौझूद है उनके लिए सब के लिए ये मसला है कि ये आइंदा टीवी और जो उनकी कोशिश है वो ये है कि हम इसको एक होम टेलिविजिन के तौर पर नाज़ीन के सामने लाएं और उनकदार के तहफूद और उनको आगे बढ़ाने में अपना करदार अदा कर सकें जो हमें जो हमारा विर्षा है और जो हमें अजीज पी टीवी के 30 साल पानियों की दास्तान है ये कामयाबी इससे वाबस्ता हर कारकुन और मुख्तलिफ शोगों में काम करने वाले अफराद की मरहूनी मिनत है पी टीवी की कामयाबी में सबसे बड़ा हिस्सा नाजरीन का है जिनकी राए और तनकीद ने इस इदारे को हमेशा आईना दिखाया इस वक्त हम पी टीवी के तीसवे संगमी पर मौजूद है इसके आगे हर सम्द रास्त ही रास्त है नए दिनों नए मुसाबते दिये रोशनी बना रहे रवा दबा रहे क्यों ही रवा दबा रहे